दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं वैदिक सभ्यता। देखिए, पहला क्वेश्चन दिया है, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था। ए जौ और चावल, बी दूध और इसके उत्पाद, सी चावल और दालें, डी सब्जी सब्जियां और फल। तो इसमें से ऑप्शन नंबर बी सही है, दूध और उस इसके उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा नंबर। देखिए, दूसरा नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वाले में से था? ऑप्शन ए जौ, ऑप्शन बी जई, ऑप्शन सी राई, ऑप्शन डी गेहूं। तो इसमें दूसरे नंबर में ऑप्शन नंबर ए सही है, जौ। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया था? तो ए चांदी है, बी सोना है, सी लोहा है, तो डी तांबा है। तो वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया था? तो इसमें है तीसरे नंबर में ऑप्शन नंबर डी, तांबा का सबसे पहले प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए चौथा नंबर कह रहा है कि वेद शब्द का अर्थ है। तो चौथे नंबर में वेद शब्द का अर्थ है ऑप्शन ए ज्ञान, ऑप्शन बी बुद्धिमत्ता, ऑप्शन सी कुशलता, ऑप्शन डी शक्ति। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, ज्ञान। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा जाता है, कहा गया है? ए ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, बी ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, सी ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, डी यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो पाँचवें नंबर में आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि कौन सा आंसर आपका सही है। तो पाँचवें नंबर में है ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए छठवां नंबर, तो इसमें पूछा है कि आर्य सभ्यता के मनुष्य के जीवन की आयु के आरोही क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में से कौन सा विकल्प सही है? ए ब्राह्मणी, गृहस्थ, वनवास, वानप्रस्थ संन्यास, बी गृहस्थ ब्रह्मचर्य वानप्रस्थ संन्यास, सी ब्रह्मचर्य वानप्रस्थ संन्यास गृहस्थ, डी गृहस्थ संन्यास वानप्रस्थ ब्रह्मचर्य। तो छठवें वाले में ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक, ऑप्शन नंबर ए ब्रह्मचर्य गृहस्थ वानप्रस्थ संन्यास। देखिए सातवें नंबर में आर्य आर्यों के पूर्व साथ अपने संघर्षों में सफल रहे क्योंकि उन्होंने बड़े पैमाने पर हाथी हाथियों का प्रयोग किया किया। बी वे अधिक लंबे और अधिक बलवान थे। सी वे एक उन्नत शहरी संस्कृति से थे। डी उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाया जा रहा जा रहे थे रथों का प्रयोग किया। तो सातवें नंबर में ऑप्शन नंबर डी सही है। ठीक, इसमें ऑप्शन नंबर डी में उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए चलाया जा रहे रहे चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया था। ठीक, आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए। आठवें नंबर में कह रहा है कि आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी। ए शिक्षा पर, बी जन्म पर, सी व्यवसाय पर, डी प्रतिभा पर। तो आठवें नंबर में ऑप्शन नंबर सी सही है, व्यवसाय पर। ठीक, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नौवां नंबर कह रहा है कि ऋग्वैदिक ऋग्वैदिक पशुचारी लोग थे। यह इस तथ्य से पुष्टि होता है कि ऑप्शन ए ऋग्वैदिक ऋग्वेद में गाय के अनेक संदर्भ हैं। बी अधिकांश युद्ध गायों के लिए लड़े गए थे। सी पुरोहितों को दिए जाने वाले उपहार प्रायः गाय होती थी, न कि जमीन। उपयुक्त सभी। तो नौवें नंबर में ऑप्शन नंबर डी सही है, इसमें सभी सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए दसवां नंबर कह रहा है कि आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो ऑप्शन ए दिया है sir William Jones, option B H H Wilson, C Max Muller, D general Cunningham. तो दसवें नंबर में है option number C, Max Muller ने पहले सबसे पहले कहा था, यूरोपियन था। ठीक, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
ग्यारह नंबर देखिए, इसमें कह रहा है कि आर्यन जनजातियाँ जातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? A option A Uttar Pradesh, option B Bengal, option C Sapta Sindhu, option D Delhi. तो ग्यारह नंबर में है ऑप्शन नंबर सी, ठीक, सप्त सिंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सभा सामान्य रूप से जनजाति सर, सरदार मुखियों के चुनाव में शामिल होती थी? ए समिति, बी सभा, सी गण, डी विधाता। तो बारह नंबर में ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक, समिति। देखिए अगला क्वेश्चन, आप लोग वीडियो अच्छे से समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक। तेरह नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है राज्याभिषेक समारोह का विवरण निम्नलिखित में से किसमें किया गया है? ए कनिष, ए केनोपनिषद, बी विष्णु पुराण, सी ऐतरेय ब्राह्मणी ब्राह्मण, डी अर्थ अथर्ववेद। तो तेरह नंबर में ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक, ऐतरेय ब्राह्मण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए चौथा चौदह नंबर कह रहा है वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहा क्या कहते थे? ए बलि, बी विदथ, सी सी वर्मन, डी कर। तो चौदह नंबर में ऑप्शन नंबर ए बलि कहते थे, ठीक। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? A Yajurveda, B Atharvaveda, C Rigveda, D Samaveda. तो पंद्रह नंबर में ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो ऋग्वेद से लिया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर देखिए, इसमें कह रहा है कि भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है। ए ऋग्वेद से, बी मत्स्य पुराण से, सी भगवत गीता से, डी मुंडकोपनिषद मुंडकोपनिषद से, ठीक। तो सोलह नंबर में ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक। भारतीय प्रतीक उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडकोपनिषद से, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सत्रह नंबर देखिए, इसमें कह रहा है कि निम्न में से किस विदुषी ने वाद विवाद में अजय याज्ञवल्क्य के चुनौती दी थी? तो ऑप्शन ए है घोषा, ऑप्शन बी है अपाला, ऑप्शन बी है मैत्रेय मैत्रेयी, ऑप्शन डी है गार्गी। तो सत्रह नंबर में ऑप्शन नंबर डी सही है, गार्गी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए अठारह नंबर में कह रहा है कि प्राचीन भारत में निम्नलिखित में किस विवाह की विधि सम, समत सम्मत नहीं माना जाता है था? तो ए देव विवाह, बी आर्य विवाह, सी गंधर्व विवाह, डी ब्राह्म ब्रह्म विवाह। तो इसमें अठारह नंबर में ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक, गंधर्व विवाह को नहीं माना जाता था। आप लोग को वीडियो अच्छे से समझ में आया है तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा।